फ्रांस के राष्ट्रपति के निर्वाचन हेतु एक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था की गई है जो अप्रत्यक्ष रूप से राष्ट्रपति का निर्वाचन करता है। इस निर्वाचन मंडल में स्थानीय निकायों को भी प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया है और सबसे प्रमुख विशेषता यह है कि नगरीय निकायों के प्रतिनिधि इस निर्वाचन मंडल के सबसे बड़े हिस्से को कवर करते हैं। दूसरे शब्दों में स्थानीय निकायों की राष्ट्रपति के निर्वाचन में भूमिका फ्रांस की केंद्रीय विधायिका से भी अधिक है। तो वहां पर राष्ट्रपति का निर्वाचन अध्यासात्मक प्रणाली होकर भी राष्ट्रपति का निर्वाचन अप्रत्यक्ष तरीके से है, जैसे कि संसदीय व्यवस्था में होता है। राष्ट्रपति के पद के लिए संविधान में कोई योग्यता अथवा न्यूनतम आयु का प्रावधान नहीं है। मतलब वहां पर पांच साल के बच्चे को भी आप राष्ट्रपति बना सकते हैं, क्योंकि वहां संविधान में कोई योग्यता और न्यूनतम आयु का भी क्राइटेरिया नहीं है। फ्रांस का कोई भी नागरिक स्वयं को राष्ट्रपति के उम्मीदवार के रूप में उपस्थित कर सकता है। हालांकि दलीय व्यवस्था होने के कारण व्यवहारिक रूप से राजनीतिक दलों में से ही राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है।
चौवन में लिखा है कि संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य होंगे। सदन, दोनों सदन निर्वाचित सदस्य, राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, दिल्ली और पुदुचेरी विधानसभा के निर्वाचित सदस्य होंगे। जम्मू कश्मीर में भी विधानसभा थी, किंतु अभी तक इस संबंध में अनुच्छेद चौवन में संशोधन नहीं किया गया है। इसका मतलब यह है राष्ट्रपति के निर्वाचन में ये लोग भाग लेंगे। राष्ट्रपति का निर्वाचन जनसंख्या के आधार पर जो लोग चुने गए हैं उन लोगों के मतों की वैल्यू रहेगी। एकल संक्रमणीय मत का मतलब होगा कि अगर कोई व्यक्ति अप मतों का ट्रांसफर होना हो तो मतों का ट्रांसफर किया जा सकता है, और गुप्त मतदान मतलब सूचित नहीं किया जाएगा कि किसने किसे वोट दिया है। राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन भाग नहीं ले सकता? लोकसभा, राज्यसभा के मनोनीत लोग भाग नहीं ले सकते उनके चुनाव में। राज्य विधानसभा के मनोनीत सदस्य भाग नहीं ले सकते, और राज्य विधान परिषद के तो कोई भी मेंबर भाग नहीं ले सकता है। आर्टिकल अट्ठावन में राष्ट्रपति के पद हेतु शर्तें हैं। भारत का नागरिक होना चाहिए, 35 वर्ष की आयु होनी चाहिए, और राष्ट्रपति को चुनने के लिए लोकसभा का सदस्य चुने जाने की योग्यता और कोई सरकारी नौकरी नहीं होनी चाहिए। लाभ का पद मतलब जनरली कोई सरकारी नौकरी नहीं होनी चाहिए। राष्ट्रपति के निर्वाचन प्रणाली की आलोचना, कुछ लोग इस प्रणाली को क्रिटिसाइज करते हैं। क्रिटिसाइज करने के पीछे उनके दो तीन कारण हैं। पहला, इतनी टिपिकल प्रणाली है कि मास्टरों के समझाने में हालत खराब हो जाती है, एक एक बात मास्टर को बतानी पड़ती है, तो समझने में कितनी कठिन प्रणाली है। दूसरा, भारत के लिए यह प्रणाली वास्तविक रूप में बहुत नई थी। हाँ, जैसे संजय कह रहा है कि निर्वाचन में यदि कोई विवाद हो जाए, निर्वाचन में यदि कोई झगड़ा हो जाए, तो पूरी तरह से सुप्रीम कोर्ट ही निर्णय लेगा भाई, पूरी तरह से सुप्रीम कोर्ट ही निर्णय लेगा कि वास्तविक रूप में क्या बातचीत होगी। राष्ट्रपति के निर्वाचन प्रणाली की आलोचना, कुछ राजनीतिक विश्लेषकों का कहना था या है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में अपनाई गई मत पद्धति को अनुपातिक प्रतिनिधित्व का नाम दिया जाना उचित नहीं है, क्योंकि सभी राज्यों में विधायकों के मत बराबर नहीं है। इसके अलावा यह भी कहा जाता है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन प्रणाली अत्यंत जटिल है, सामान्य व्यक्ति के लिए इसे समझना बहुत कठिन है। इतना ही नहीं, कई मामलों में विधायक सांसद तक को इसे समझने में कठिनाई होती है। ऑब्वियसली आप मुझे बताइए कितने लोग समझ पाए होंगे। राष्ट्रपति के निर्वाचन प्रणाली के पक्ष में तर्क, भारतीय संविधान निर्माताओं ने समझबूझकर राष्ट्रपति के निर्वाचन प्रणाली को अपनाया। वस्तुतः भारतीय परिस्थितियों में राष्ट्रपति के निर्वाचन की यही प्रणाली उपयुक्त है, क्योंकि भारत में संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया गया है, जिसमें नाम मात्र की कार्यपालिका शक्तियां राष्ट्रपति के हाथ में होती हैं। राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री के नेतृत्व में मंत्री परिषद की सहायता और सलाह के अनुसार कार्य करना होता है, अतः राष्ट्रपति का प्रत्यक्ष निर्वाचन करवाना अव्यवहारिक है। देखो, अगर राष्ट्रपति का प्रत्यक्ष निर्वाचन हो जाता तो झगड़े हो सकते थे कि राष्ट्रपति कहता भाई मैं भी चुनकर आया हूं और तुम भी चुनकर आए हो, तो तुम्हारे पास ताकत ज्यादा क्यों और हमारे पास ताकत कम क्यों। इसलिए राष्ट्रपति का जो निर्वाचन है वो इस तरीके की पद्धति से अपनाया गया ताकि कहीं से कहां तक विवाद ना उत्पन्न हो और चीजें साधारण और सिंपल तरीके से कंप्लीट होनी चाहिए। राष्ट्रपति का प्रत्यक्ष निर्वाचन संसाधन और समय का भी नुकसान कराता। राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद में टकराव की स्थिति उत्पन्न हो सकती थी। राष्ट्रपति का निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से क्यों? भारतीय संविधान निर्माताओं के समक्ष अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत प्रणाली द्वारा राष्ट्रपति के निर्वाचन का विकल्प ही सबसे अधिक श्रेष्ठ और व्यवहारिक था, क्योंकि यह प्रणाली संसदीय शासन व्यवस्था के भी अनुकूल है एवं इसके राज्यों का भी व्यापक प्रतिनिधित्व शामिल है। अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति को अपनाने का उद्देश्य यह था कि राष्ट्र अध्यक्ष का निर्वाचन बहुमत नहीं बल्कि स्पष्ट बहुमत से हो। देखना, ये लाइन मैं समझा रहा हूं। हमारे जो नॉर्मल इलेक्शन होते हैं ना हमारे क्षेत्र में, वहाँ जिसको सबसे ज्यादा वोट मिले वो जीत जाता है। यहाँ सबसे ज्यादा वोट का महत्व नहीं है, महत्व है 50% प्लस वन। अगर ऐसा नहीं है तो आप राष्ट्रपति का पद प्राप्त नहीं कर सकते हैं। यह बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के आधार पर वही व्यक्ति राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित हो पाता है जिसे आधे से अधिक बहुमत प्राप्त होता है। राष्ट्रपति राष्ट्र का मुखिया है, देश में सभी दल शामिल हैं और राष्ट्रपति दलीय व्यवस्था से ऊपर है, इसलिए यह आवश्यक है कि राष्ट्रपति का चुनाव भारी से भारी बहुमत द्वारा हो। यदि साधारण बहुमत प्रणाली इसके निर्वाचन के लिए अपनाई जाती है तो इस बात का कोई आश्वासन नहीं था, किंतु अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति में सुनिश्चित है कि राष्ट्रपति का चुनाव पूर्ण बहुमत प्राप्त करने पर ही हो पाता है।